नमस्कार आप देख रहे हैं अखबार चुकत अंदोर में लगातार बढ़ते कोरोना वाइरस के मामले इसे लेकर प्रशासन काफी ज्यादा सक्त है और इस पर प्रयास निरंतर जारी है इसी कड़ी में पश्चिम रेलवे के रतलाम मंडल पर अंदोर स्थित कोचिंग डीपो में कोरोना वाइरस के संक्रमित मरीजों के लिए 40 सामान्य तथा स्लीपर कोचिस को आइसोलेशन वाड में परिवर्तित किया जा रहा है इसके तहत कोच के अंदर बीचवाली बर्थ को हटा कर आरमदाएक बर्थ में परिवर्तित किया जा रहा है साथ ही दोनों साइड में एक शोचाले को बात्रूम में परिवर्तित किया जा रहा है इसी तरह 25 सामान्य तथा स्लीपर कोचिस को डॉक्टर अंबेड करनगर के कोचिंग डीपो में आइसोलेशन वार्ड में परिवर्तित किया जा रहा है रिपोर्ट अखबार चुकेत